Welcome back to my channel. आज का रेसिपी है WHITE SAUCE PASTA। तो जनरली क्या होता है ना, WHITE SAUCE PASTA बोलने से ना बच्चों का सबसे फेवरेट होता है। चलो सोचे कि आज यही बना लेते हैं, सुबह का टिफ़िन यही देने वाली हूँ। तो WHITE SAUCE PASTA उसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है ड्रम पास्ता। ड्रम पास्ता कुछ ड्रम नहीं है, मतलब पास्ता का जो डिज़ाइन है वो बैम्बू जैसा लंबा लंबा है, आप देख ही सकते हैं। पास्ता बहुत तरीके का होता है, नाम उसका अलग है, मतलब पास्ता अलग कुछ नहीं, डिज़ाइन अलग अलग है। जैसे कि शेल जैसा हो गया, पाइप जैसा हो गया, स्प्रिंग जैसा हो गया, तो यही सारे हैं। उसके हिसाब से नाम भी चेंज हो जाते हैं, पेन पास्ता, स्प्रिंग पास्ता, ठीक है। तो पास्ता एक ही है और कुछ अलग कुछ है नहीं। तो पास्ता को मैंने सिंपल सा बॉईल कर लिया, उसमें मैंने नमक भी नहीं डाला है, तेल भी नहीं डाला है। सिंपल पानी में, सादे पानी में इसको बॉईल कर ले रही हूँ। एकदम बॉईल, पूरा फुल बॉईल कीजिएगा, ऐसा नहीं कि हाफ बॉईल करना है, एटी परसेंट, नाइन्टी परसेंट, ऐसा कुछ नहीं, फुल बॉईल करना है। पास्ता जल्दी से टूटता नहीं है, एकदम पकड़ के चलिए, पास्ता इतना आसानी से टूटने वाली चीज़ है नहीं। मैं यहाँ पर कुछ वेजिटेबल काट ले रही हूँ, जैसे कि मैंने यहाँ पर लिया है ब्रोकली। आ, ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो ले सकते हैं, चाहे तो ना भी ले सकते हैं। ब्रोकली देखने में भी अच्छा लगता है और इसका गुण भी बहुत अच्छे हैं, बच्चों के लिए बहुत अच्छा होता है। इसके साथ साथ मैंने लिया है यहाँ पर गाजर। मैं सिंपल से वेजिटेबल्स दूँगी, ज़्यादा वेजिटेबल नहीं देने वाली हूँ। तो गाजर भी है, मैं यहाँ से थोड़ा सा ही काट ले रही हूँ। मैंने देखिए एकदम नीचे वाला हिस्सा नहीं लिया, जो एकदम टेंडर है उसको लिया है, बेबी वाला शूट लिया है। अभी जो ब्रोकली लिया मैंने उसको छोटा-छोटा पीस करके काट लेंगे ताकि ये बहुत जल्दी से पक जाए, मतलब ये कुक जल्दी से हो जाए। उसको छोटा-छोटा पीस में इसको काट लेते हैं। साथ ही मैंने गाजर को भी एकदम पतला पतला पीस कर लिया है। अभी इसको हल्का सा ब्लांचिंग कर लेंगे, मतलब ब्लांचिंग भी नहीं, फिफ्टी परसेंट बॉईल कर ही लेते हैं। तो इसको ढक के थोड़ा सा बॉईल कर लेते हैं। और इधर कढ़ाई में मैं कुछ कैप्सिकम जो मैंने डाइस करके काट के रखा है, मतलब चौकोन चौकोन करके काटा है, उसको हल्का सा कर लेते हैं फ्राई। और उसी तेल में जो ब्रोकली और कैरेट मैंने बॉईल करके रखा है उसको भी थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। और जैसे हल्का सा फ्राई हो जाए और हल्का सा उसे नमक देंगे, ज़्यादा नहीं, हल्का नमक देंगे। और थोड़ा सा चला के ब्रोकली और कैरेट को भी उठा के साइड में रख देते हैं। उसी तेल में डाल देते हैं हम पत्ता गोभी जो हमने मोटा मोटा करके काट के रखा हुआ है, उसको भी हल्का सा चला लेंगे। और वो थोड़ा सा होते ही हम डाल देंगे पास्ता जो हमने पहले से बॉईल करके रखे हैं, उसको भी हल्का सा फ्राई कर लेते हैं। अब अभी डालते हैं स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर। ये आपने तीखा जैसा खाएँगे उसके हिसाब से ही डालेंगे, ज़्यादा ना डालेगा, बच्चे खाने वाले हैं तो मैंने हल्का सा ही तीखा डाला है। अभी सारी चीज़ों को अच्छी तरह से कर देंगे मिक्स।
मिक्स करने के बाद थोड़ा सा चलाने के बाद, थोड़ा सा कुक करने के बाद उसको भी निकाल के रख देंगे। अभी सेम कढ़ाई में ही हम बनाएँगे वाइट सॉस। वाइट सॉस कैसे बनाएँगे? जो तेल है वो तो वाइट ऑयल है ही, उसमें हम तीन चार क्यूब बटर का डाल देते हैं। बटर जैसे पिघल जाएगा उसमें हम डालेंगे आटा। जनरली वाइट सॉस में मैदा ही डलती है, आ, लेकिन मैदा ज़्यादा हेल्दी नहीं होता है बच्चों के लिए, तो मैंने यहाँ पर मैदे की जगह आटा ही डाला हुआ है। जैसे यहाँ पर देख रहे हैं जितना है आप डालिएगा, जैसे अगर आप डालते हैं चार पाँच क्यूब्स मक्खन के, तो वहाँ पर आप दो चम्मच या तीन चम्मच आटा के डालेंगे। अगर मैदा होगा तो सेम ही होगा क्वांटिटी, मतलब आपको पूरा मैदा डालने के बाद वो एकदम फ्लोइंग कंसिस्टेंसी नहीं होना चाहिए। मैं डाल रही हूँ, अब देख लीजिए कैसा। अब इस आटे को मैं फ्राई करने वाली हूँ मक्खन में। जो मक्खन पिघल चुका है उसी में इस आटे को फ्राई करेंगे। थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा लाल नहीं होना है, हल्का सुनहरी जैसी होगा, एक अच्छा सा खुशबू भी आने लगेगा, तब आपको समझ में आ जाएगा कि ये आटा फ्राई हो चुका है। मैं यहाँ पर कोई कट नहीं कर रही हूँ। अब देखिए जितना टाइम लगा है मैं उसी उतना टाइम लेके ही आपको दिखा रही हूँ। इसको चलाते रहिएगा कंटिन्यूस। देखिए ये पूरा फ्लोइंग कंसिस्टेंसी नहीं है, लेकिन थोड़ा सा थिक भी दिख रहा है आपको। तो इसको चलाते हुए हम लोग कुक कर लेंगे। देखिए कलर थोड़ा सा चेंज हुआ है, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा और कुक कर लेते हैं। जैसे ये हो जाएगा इसमें हम डाल देंगे दूध। दूध आप जब लेंगे ना, वो आप फुल फैट मिल्क ही लीजिएगा, तो क्या होगा ना, अलग से आपको चीज़ डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, फुल फैट अगर होता है तो। तो जैसे देखिए ये कितना अच्छा एकदम झाग जैसा बन रहा है, मतलब आपका आटा फ्राई ऑलरेडी हो चुका है। देखिए मैंने यहाँ पर फुल फैट मिल्क डाला है। ये पूरा जो अभी गिरा, ये पूरा क्रीम ऊपर का जो मलाई था पूरा इसमें मैंने डाल दिया है। अभी थोड़ा सा और दूध लगेगा। ऐसे दूध डालते हुए आपको कुक करना है और कंटिन्यूसली चलाना है, नहीं तो यहाँ पर लम्स बन जानी है। तो इसको कंटिन्यूसली चलाएंगे। दूध कितना देना है आप डाल दीजिए, आपको पता चलेगा। जैसे आपको कैसा थिक रखना है, मतलब पतला रखना है या तो गाढ़ी रखना है, उसके हिसाब से आप दूध डालिएगा। अगर ज़्यादा पतला करना है तो दूध ज़्यादा डालिएगा, अगर गाढ़ी रखना है तो आप जितना लगेगा उसके हिसाब से बना लीजिएगा। मुझे यहाँ पर, मैं आज यहाँ पर ज़्यादा पतला नहीं बनाने वाली हूँ। एकदम ऐसा होगा स्टिकी स्टिकी पास्ता के ऊपर सिर्फ लगे हुए रहेगा, बहना नहीं है। <laughs> मेरी बेटी को बहने वाला सॉस पसंद नहीं है, तो मैं एकदम स्टिकी स्टिकी बनाने वाली हूँ। तो देखिए मैंने एकदम गाढ़ी जैसा बना लिया है। जितना गाढ़ा होगा उतना ही अच्छा है मेरे लिए, लेकिन आप लोगों को ये पतला खाना है तो दूध थोड़ा ज़्यादा डालिएगा। हाँ, यहाँ पर थोड़ा और भी लगेगा, मैं डालने वाली हूँ। तो इसको अच्छी तरह से कर लेते हैं मिक्स।
तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा और भी दूध डाला है और इसको पतला कर लिया है और अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसका कंसिस्टेंसी अभी ऐसा है। अब इसमें डालते हैं पास्ता। पास्ता का टेस्ट मेकर जो मिलता है वही मैंने यहाँ पर थोड़ा सा डाला है ताकि थोड़ा सा चीज़ी फ्लेवर आ जाए। ऐसे ही दूध डालने के बाद इसका फ्लेवर चीज़ी हो चुका है, तो उसको भी मसाले को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। ये मिक्स करने के बाद अभी मिलाते हैं यहाँ पर थोड़ा सा चीज़ सॉस, उसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अच्छी तरह से जैसे ये मिल जाए, कोई लम्स ना रहे, तब हम यहाँ पर डाल देंगे हल्का सा नमक स्वाद अनुसार और नमक को भी अच्छी तरह से चलाते हुए मिला लेंगे। तो WHITE SAUCE है तैयार। अभी इसमें डाल देते हैं पास्ता और वेजिटेबल्स जो सारे हमने फ्राई करके पहले से रखे थे, वो सबको तो और कुछ करना नहीं है। अभी इस WHITE SAUCE में अच्छी तरह से मिला देना है। अगर आप चाहें तो इस स्टेज में इसको मिलाने के बाद ऑरिगेनो हर्ब्स दे सकते हैं। मैंने ऐसा कुछ भी नहीं दिया है क्योंकि मेरे पास था नहीं, तब स्टॉक मेरा ख़त्म हो गया था तो मेरे पास था नहीं, मैंने नहीं दिया। आप चाहे तो इसमें दे सकते हैं, तो उसमें भी बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। मैंने सिंपल से अभी इसको अच्छी तरह से मिला लिया है WHITE SAUCE में। देखिए कितना स्टिकी स्टिकी बना है। मैं इस तरह का कंसिस्टेंसी ही चाहती थी क्योंकि स्कूल में जाएगा ना तो ज़्यादा फ्लोई होगा तो टिफ़िन बॉक्स से लीक होने का चांसेस होता है, तो मैं इसको एकदम सूखा सूखा ही दूँगी। तो बन चुका आज का हम लोगों का WHITE SAUCE PASTA with lots of vegetables. तो आज का रेसिपी आप लोगों को कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा करके शेयर कीजिएगा। नए फ्रेंड्स जो मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं प्लीज़ लाइक एंड subscribe, ताकि जब भी मैं कोई रेसिपी बनाऊँ आपके पास सबसे पहले पहुँचे। और इसको एकदम सर्व कर देते हैं गर्मा गर्म। और मैं करती हूँ यहाँ पर टिफ़िन पे पैक। आप लोग भी बना के इसको एंजॉय करिए। और आप लोग कौन से शहर से मेरे चैनल को देख रहे हैं कमेंट करना ना भूलिएगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नया एक व्लॉग में नया एक सिंपल सा रेसिपी लेके। Till then bye bye and take care और एंजॉय दी पास्ता।